पतेहबाद के लगू सचीवाले के बाहर अखिल भारत्य खेत मजदूर यूनियन का धरना दुसरे दिन भी जारी है मजदूर लगू सचीवाले के बाहर पड़ाव डाल कर बैठे हैं धरने की अगुवाई जिला परिशद रामचंदर द्वारा की जा रही है मीडिया से बाचित करते हूँ रामचंदर ने बताया की खेत मजदूर यूनियन, मनरेगा, राशनकार्ट, रहाइशी प्लॉट, मकानों की ग्रांट और स्कूली बच्चों को वजीफा देने संबंधी मांगो को लेकर धन्ने पर बैठी है उन्होंने बताया की अपनी मांगो को लेकर खेत मजदूर यूनियन द्वारा जीला प्रशासन को ग्यापन भी सोपा गया लेकिन प्रशासन से कोई संतुष्टी पूर्ण जबाब नहीं मिला जिसके चलते आज दुसरे दिन भी धरना परदर्शन जारी है उन्होंने कहा कि जब तक उनकी समस्या का समाधान नहीं हो जाता उनका परदर्शन जारी रहेगा लगाई जारी तरा तरांगी चर्टे लगा रखी है मकान मरमत की गरांट है जो जैजाद में उसको नहीं दी जारी और परदान मंतरी अवाश जोजना जिसके 3620 लोगों के फारंबरे चा चुके सरकार ने पिछले तीन साल से एक भी पैसा नहीं दिया जारा इन सब मंगों के लिए मनरेगा के मईदूर यहां सारी मंगों के लिए अपने बैठे और पीडे गलाबी राशनकार के नाम से सरकार ने जो ऑनलाइन सिस्टम बनाया है पांसो लोगों में दो लोगों को बीपियल में शामल किया जा रहा है और यह साबत हो रहा है कि ऑनलाइन के नाम से गुमरा किया जा रहा है जदी सरकार इमानदार से बीपियल बनाना चाहती है गरिबों का तो जो बूमी ही ना मजदूर है उनको राशन दिया जाए और उनको शामल किया जाए और बहुत से लोग हैं जिनके पास रहने के लिए पलाट नहीं है और वो गामों में बिना पलाट के बिना मकान के रह रहे हैं उनके लिए पलाटों के लिए यहां पर लोग बैठे हैं और कल परशासन से मारी बात हुई थी और वो आये थे आज वो कह रहे हैं हम बात आपकी सुनेंगे सुनवाई करेंगे लेकिन अभी तक परशासन का कोई दिकारी नहीं आया, एक बज़े का हमने समय दिया था पारी मांगें नरेगा के सौधिन पूरे करवाने, मकान की गरांट है, रैशी पलाट की गरांट है, बड़ापा पेंशन की गरांट, जो लगानी है बजर्गों की उसकी मांग है प्रतम तहलका के लिए फतेहा बाद से जीतिंदर मोंगा की रिपोर्ट